जब भी ऐसा क्वेश्चन होगा कि speed of A and B are in the ratio, कि स्पीड रेशियो में दी हुई है 3:4, और अब आपको बता रहे हैं कि ए जो है ना वो 20 मिनट ज़्यादा लेते हैं, किससे, बी से। बी जितना भी टाइम ले रहा है ना उससे ए को ज़्यादा टाइम लग रहा है उस destination पे पहुंचने में। तो आपसे पूछा है कि टाइम कितना ले रहा है ए उस destination पे पहुंचने के लिए। देखिए स्पीड दी हुई है, स्पीड आपको दी हुई है 3:4, आपसे टाइम पूछा है, तो आपको पता है ना कि जो स्पीड है उसका इन्वर्स रिलेशन है टाइम से, मतलब आपकी स्पीड क्या है, इसकी 3 है और इसकी 4 है, तो सिंपल सी बात है इसको टाइम 4 लगेगा और इसको जो टाइम है बी को वो 3 लगेगा। स्पीड जितनी कम होगी टाइम उतना ज़्यादा लगेगा, स्पीड जितनी ज़्यादा होगी टाइम उतना कम लगेगा। अच्छा, अब आप एक बात देखिए कि इसमें क्या है कि ए जो है ना वो 20 मिनट ज़्यादा ले रहा है। सिंपल सी बात है कि इनका रेशियो तो टाइम का आ रहा है 4:3, यानी कि ए जब 4 टाइम लेता है तो बी कितना, मात्र 3 टाइम ले रहा है, और इन्होंने कहा है कि ए जो है ना वो 20 मिनट ज़्यादा ले रहा है। आप देखो 3 और 4 के बीच में कितने का डिफरेंस है, एक रेशियो का, है ना। 4 में से अगर मैं 3 को माइनस करूँ 1, और ये जो 1 का डिफरेंस आ रहा है वो 20 मिनट के इक्वल है, क्योंकि ये कह रहे हैं ना कि 20 मिनट ज़्यादा है। अब आपको पता है कि ए कितना टाइम ले रहा है, तो ए 4 ले रहा है, तो अगर ए 1 इक्वल टू 20 होता है तो 4 इक्वल टू क्या होगा, 20 इंटू 4, यानी कि ए जो है आपका वो 20 मिनट्स लेगा। जब आपका बी कितना ले रहा होगा, तो वही सिंपल से 20 आपका 1 के बराबर है, तो ये कितना 3 यूनिट ले रहा है ना, तो 20 इंटू 3, यानी कि जब ये 80 मिनट ले रहा है तो बी कितना लेगा, 60 मिनट्स लेता है। तो यही आपसे पूछा है कि कितना टाइम आपका ए ले रहा है, तो 80 मिनट्स लेता है। अगर आपको इसको आवर्स में डिनोट करना है, क्योंकि मैंने तो आपको डायरेक्टली बताया ना कि 18 मिनट्स ले रहा है, तो जब भी आपको इसको आवर में कन्वर्ट करना हो आप इसे 60 से डिवाइड कर देंगे, और जब आप इसे डिवाइड करोगे तो आपको क्या पता चलता है, ये 4/3 है, यानी कि 1 1/3 hour is the answer जो आपका ए ले रहा है।